हेलो, मैं हूँ देवी सिंह। आज हम एक नया प्रोग्राम लेके आए हैं। इस हमारे प्रोग्राम का नाम है जो है यूपीएससी और स्टेट सिविल सर्विस की परीक्षा के लिहाज से एक दस मिनट की सीरीज़। हम इस प्रोग्राम के अंतर्गत छोटे छोटे जो हैं पार्ट यानी जो है वीडियो पाँच मिनट, सात मिनट, दस मिनट का लेके आएँगे। सारे सब्जेक्ट पर होगा, लेकिन आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो इतिहास से, और इतिहास में सबसे पहले हम प्राचीन इतिहास से। तो सबसे जो ज़रूरी बात यह है तो भाई इतिहास क्या है, अगर हमें यही जानना है तो सबसे पहला क्वेश्चन यही हमारा बनता है कि भाई इतिहास क्या है। देखो भाई, इतिहास जो है अतीत में किए गए मानव प्रयासों की एक अनुक्रमिक कथा है। मतलब जो अतीत में जो चीज़ें हुई हैं, तो अतीत में किए गए मानव प्रयासों की क्या है, एक अनुक्रमिक कथा है। और इतिहास के जो जरूरी अंगों में अगर बात करें तो जैसे अतीत एक सभ्य युग, मानव प्रयास का एक जो घटनाओं का क्रमिक प्रसार, ये सभी उसके जरूरी अंग हैं। सिंपल अगर कहें कि भाई इतिहास जो है विगत घटनाओं का चिंतन करता है, या फिर इससे और आसान भाषा में कह सकते हो कि भाई इतिहास जो है ये जो अतीत में जो घटना घटी हुई है तो उन अतीत में घटित घटनाओं का एक विगत, एक विस्तृत वर्णन है। ठीक है, तो यही इतिहास है। अब इतिहास के जानने के स्रोतों को हम बात करें कि इतिहास के जानने के स्रोत क्या हैं, कैसे हम इतिहास को जानते हैं। तो भाई प्राचीन जो है भारतीय इतिहास के स्रोत जो है अनेक और विविध प्रकार के हैं। हमारे इतिहास के स्रोतों के क्षेत्र में जो है किसी नदी के तट पर एक निर्जन टीले को खोदकर निकाले गए जो प्रागैतिहासिक काल के मनुष्य द्वारा पत्थर को काटकर बनाए गए गंडासों से लेकर के बड़ी बड़ी इमारतों के जो भग्नावशेष और राजकवि बाण के जो हर्षचरित तक जो है सभी प्रकार की चीजें मिलती हैं। तो अपने अध्ययन की सुविधा के उद्देश्य से हम जो है मोटे मोटे तौर पे लगभग इसको दो श्रेणियों में बांट लेते हैं, एक पुरातात्विक स्रोत और एक साहित्यिक स्रोत। अब भी अगर पुरातात्विक स्रोत की बात करें तो पुरातात्विक जो स्रोत है इसमें से अभिलेख, स्मारक, सिक्के, मूर्तियां, चित्रकला, मोहरें, ये सभी पुरातात्विक जो हैं स्रोत हैं। ये सभी क्या है भाई, पुरातात्विक स्रोत हैं। साहित्यिक स्रोतों में हम इसको भी दो भागों में क्लासिफाई कर सकते हैं, भारतीय साहित्यिक, विदेशी साहित्य। तो पहले तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा ये पुरातात्विक स्रोतों में ब्रीफ करूं ना कि भाई अभिलेख क्या है, स्मारक क्या है, सिक्के क्या है, मूर्तियां क्या है, चित्रकला क्या है, मोहरे क्या है। देखो जो जो अभिलेख है ना, अभिलेख और जो भवन है, ये स्मारक और भवनों से जनता की आध्यात्मिकता, धर्मनिष्ठा और उनके जो है सामाजिक क्रियाकलापों का ज्ञान होता है।
तो इन्हीं को हम अभिलेख कहते हैं। अब जैसे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई से प्राप्त भवनों से करीब हमें आज से पाँच हजार या उससे पुरानी जो है एक सभ्यता का पता लगा, और नवीन जो शोध हैं उससे भी पुरानी मानते हैं, कहते हैं कि करीब आठ हजार साल पुरानी है। तो भाई अगर मान लो कि जहां हमें कोई साहित्यिक स्रोत लिखित साक्ष्य नहीं है तो हम अभिलेख, स्मारक, सिक्के, मूर्ति और चित्रकला, मोहरें अर्थात पुरातात्विक स्रोतों के माध्यम से जो है उस काल को समझने का प्रयास करते हैं, समझे आप? तो आपने जो है अभिलेख देख लिया। स्मारक मैंने आपको बताया कि भाई जो है स्मारक जैसे कि कोई मान लो भवन बनाया गया है ना, सो विभिन्न प्रकार के जो भवन हैं जो टूटे जर्जर हैं उनके माध्यम से जो है हम इतिहास को आइडेंटिफाई करते हैं। फिर आता है सिक्के। ये जो सिक्के हैं ये अभिलेख, स्मारक और भवन के अतिरिक्त प्राचीन राजाओं के द्वारा जो है ये ढलवाए जाते थे और इन सिक्कों से प्रचुर मात्रा में ऐतिहासिक जानकारी उपलब्ध होती है। सामान्यतः अगर बात करें तो 206 बीसी से लेकर के 300 एडी तक जो है भारतीय इतिहास का ज्ञान हमें सिक्कों के तौर पे मिलता है। और उस इस टाइम पीरियड का करीब 600 के आसपास, क्योंकि 200 साल इधर और 300 साल, तो 5 साल आप कह लो, तो इन 500 सालों का इतिहास जो है मुख्य तौर से हमें मुद्रा, मतलब जो है, मतलब और भी इसके फैक्टर हैं जानने के जो तरीके हैं, लेकिन आप मुख्य तौर से मुद्राओं की जो सहायता यहाँ पर बहुत होती है, सिक्कों की सहायता जो है इतिहास को जानने में बहुत है। अब जैसे पुराने सिक्के जो है तांबा, चांदी, सोना, सीसा धातु के बनते थे और प्राचीनतम जो पुराने सिक्के थे ना, इन सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था। होता क्या था ना कि इन सिक्कों को जो है ना आहत मतलब चोट मार मार के, थप्पा मार मार करके जो है आहत पंच आ, मतलब कूट के बनाया जाता था, ढाला नहीं जाता था, तो आहत सिक्के कहा जाने लगा। इन्हीं को पंचमार्क सिक्के भी कहा गया। और पांचवीं शताब्दी में आप देखोगे कि करीब पांचवीं शताब्दी में जो है आहत सिक्के चलन पर आते हैं। पंचमार्क या आहत सिक्कों पर जो है कहीं ना कहीं नेचरिज्म की छाप दिखती है, प्रकृतिवाद की। जब हम धर्म पे बात करेंगे अलग अलग टाइम फेज की तो बताऊंगा कि देखो इस टाइम सिक्के में जो है पेड़ मिला है, कहीं मछली का आकृति मिला है, हाथी या अर्ध चांद या फिर अनेक प्रकार के जेस्चर। तो अब जैसे कि अगर हम बात करेंगे सबसे पहले जो है धर्म का सरलतम रूप, तो आपको पता होगा कि भाई एक ऑस्ट्रेलिया में एक अरुंटा जनजाति थी, तो अरुंटा जनजाति ने जो है एक जो है प्रकृतिवाद को मतलब कहा जाता है प्रकृतिवाद ही जो है पहला आ, मतलब जो है धर्म का एक सरलतम रूप है। तो कैसे हमें पता चलता है? मान लो सिक्कों में जो हमें मछली मिली, सिक्कों में हमें जो है उर्वरा आ, मतलब देवी मिली या फिर आ, जो है मछली, साड़ या अर्ध चांद, तो हम इससे क्या अंदाजा लगाएंगे? तो ये कहीं ना कहीं नेचरिज्म उस समय के जो है समाज के बारे में, धर्म के बारे में बताते हैं।
अब सबसे ज़्यादा सिक्के जो हैं मौर्योत्तर काल पे बने हुए हैं और जो कि मौर्योत्तर काल के जो सिक्के हैं आप देखोगे कि चांदी, सोने और तांबे के थे। सातवाहनों ने जो है शीशे और गुप्त शासकों ने सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए। इसके बाद हम आगे आते हैं मूर्तियों पे, और मूर्तियाँ जो है प्राचीन भारतीय इतिहास में मूर्तियों का जो है निर्माण कुषाण काल से प्रारंभ होता है। तो प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए एक महत्वपूर्ण जो है स्रोत के तौर पे मूर्तियाँ भी। सेम है चित्रकला की बात करें तो जो भाई जो चित्रकला है ये अजंता के चित्रों में मनोभावों की एक सुंदर झलक मिलती है और चित्रकला में जो माता और शिशु मरणासन राजकुमारी जैसे चित्रों से गुप्त काल की कलात्मक उन्नति का आभास होता है। तो हम उस समय की जो ये चित्रकला मतलब इतिहास को जानने के लिए चित्रकला जो है बहुत महत्वपूर्ण एक स्रोत के तौर पे सामने आई और इस चित्रकला के माध्यम से हम उस प्रकार की, उस टाइम की क्रिएटिविटी को समझ पाते हैं, उस समय के उनके माइंडसेट को समझ पाते हैं, हम इस चित्रकला से जो है और बहुत सारी चीज़ों को समझ पाते हैं। मोहरों की बात करें तो भाई ये अवशेषों से प्राप्त जो है मोहरों से जो है प्राचीन भारत का इतिहास लिखने में जो है बहुत मदद मिलती है और मोहरों से जो है व्यापारिक, धार्मिक, आर्थिक जीवन के बारे में हमें जानकारी मिलती है। अब जैसे एक उदाहरण के तौर पे समझो कि जैसे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और बसाड़ से जो प्राप्त जो मिट्टी की जो मोहरों के बने जो धार्मिक प्रतीकों से जो है उनके धार्मिक और स्थितियों का ज्ञान होता है। अब देखोगे कि जो इतिहासकारों का दो धड़ा है, इतिहासकार सामान्यतया दो धड़े पर बटे हैं। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि भाई जो है जो हड़प्पा सिविलाइजेशन है वो जो है मेसोपोटामिया का क्रमिक उद्विकास है, क्रमिक विकास है, बल्कि कुछ उससे डिनाई करते हैं। तो जो डिनाई करते हैं तो वो बताते हैं कि लॉजिक देते हैं कि भाई हम डिनाई इस वजह से नहीं कर रहे हैं, डिनाई हम इस वजह से कर रहे हैं कि भाई मेसोपोटामिया की जो है ना मोहरें वो बेलनाकार होती थी, लेकिन हड़प्पा की जो मोहरें हैं वो चौकोर होती थी और जो है आयताकार होती थी। तो ये आधार बताते हैं। तो वही पुरातात्विक स्रोत जो हैं, पुरातात्विक स्रोतों में अभिलेख, स्मारक, सिक्के, मूर्तियाँ, चित्रकला, मोहरें। देखो ये तो मैं आपको एक ब्रीफ कर रहा हूँ, बाकी डिटेल में तो आदि सारी हमारी क्लासेस होंगी, आप ऐप में जाएं ram ias की तो सारा सब कुछ मिलेगा। साहित्यिक स्रोतों में तो ये जैसे कि भाई भारतीय साहित्य और विदेशी साहित्य और विदेशी यात्रियों की विवरण। तो भारतीय साहित्य में तो भारतीय साहित्य में सबसे पहले हम धार्मिक साहित्य, धर्मनिरपेक्ष साहित्य और संगम साहित्य क्या है। तो धार्मिक साहित्य के अंतर्गत आप देखोगे, देखो साहित्यिक स्रोतों में हमें, मैंने आपको बताया कि भारतीय साहित्य और विदेशी साहित्य। अब भारतीय साहित्य में हमें धार्मिक साहित्य पढ़ना है जो धर्म से जुड़े, एक धर्मनिरपेक्ष साहित्य और दूसरा संगम साहित्य।
तो सबसे पहले कि हम इसी को देखो, ये बाद में ये वाला जो सेक्शन देखेंगे हम, अभी भारतीय साहित्य पे जो है फोकस करते हैं। तो हम धार्मिक साहित्य की ओर चलते हैं और धार्मिक साहित्य में इसको भी अगेन तीन भागों में क्लासीफाई कर सकते हैं। एक भी ब्राह्मण साहित्य, एक बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य। देखो, ब्राह्मण साहित्य में जो वेदों की बात करें तो वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन वेदों के द्वारा प्राचीन आर्यों के सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक जीवन के बारे में हमें जानकारी मिलती है और वैदिक युग की सांस्कृतिक दशा के ज्ञान का जो है एकमात्र स्रोत वो वेद है। और वेदों की जो संख्या प्रॉपर चार है, इसमें से सामान्यतः जो ऋग्वेद है इसका जो टाइम पीरियड है वो 1500 से 1000 बीसी के आसपास, और ये सबसे प्राचीनतम वेद है। ये एक ऐसा वेद है जो ये ऋचाओं से बद्ध है। और इस ऋग्वेद में जो है, ये जो आपका ऋग्वेद है, इसमें दस मंडल है। कितने? दस मंडल है। दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हजार पांच सौ अस्सी ऋचाएं हैं। आपको मैं बता दूं कि इंटरेस्टिंग बात की जो ऋग्वेद का पहला और जो दशा मंडल है वो अंत में जोड़ा गया। और ऋग्वेद के जो महत्वपूर्ण चीजें हैं कि ऋग्वेद के जो तीसरे मंडल में जो है सूर्य देवता जो सविता को ये समर्पित है, और जो आप गायत्री मंत्र जो गाते हो ना ओम भूर्भुवः स्वाहा, वो यहीं पर है जो आपके तीसरे मंडल से लिया गया है। नौवें मंडल में जो है एक देवता है सोम, ये उनको समर्पित है। और ऋग्वेद का जो दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया, आज जो आप जो है चातुर्वर्ण समाज जो है तो उसकी संकल्पना यहीं से आई, मतलब जो है दसवें मंडल पे ही जोड़ी गई। ठीक है, इसके बाद देखो यजुर्वेद आता है। अब यजुर्वेद में जो है ये यजुर्वेद है, ये यज्ञों के जो नियम हैं, ये जो यजुर्वेद है ये यज्ञों के जो नियमों और विधानों का संकलन मिलता है, और यही वजह है कि इसको कर्मकांडी वेद भी कहा जाता है। अब यजुर्वेद जो है पद्य और गद्य दोनों में है। यजुर्वेद के दो भाग हैं, एक शुक्ल यजुर्वेद और दूसरा कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद केवल पद्य में है, जबकि कृष्ण जो यजुर्वेद है वो आपको गद्य और पद्य दोनों में है। ठीक है, इसके बाद आपका जो है सामवेद आता है। जो सामवेद है ना, साम का मतलब होता है गान, साम का मतलब गान। तो आप देखोगे कि ये जो है मुख्यतः यज्ञ जो होते थे ना, तो उनके अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का इसमें संग्रह है। और इसी से सामवेद से ही ना, ये जो आपका सामवेद है, इसी से जो है ना भारतीय संगीत, सॉरी, इसी को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। इसमें जो सात स्वर है ना, सारे गा मा पा धा नी, वो इसी से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। और इस सामवेद में कुल जो है अठारह सौ सत्तावन ऋचाएं हैं। अब सामवेद के मंत्रों को जो गाता है व्यक्ति उसको उद्गाता कहते हैं। क्या कहते हैं? उद्गाता। इसके बाद बात आती है अथर्ववेद की। तो जो ये अथर्ववेद है इसकी रचना जो है अथर्व आंगिरस ऋषि के द्वारा करा गया, और सभी ग्रंथों के बाद में जो है आ, मतलब ये इसकी रचना होती है। तो ये आपके वेद हैं। मैंने आपको जो है ब्रीफ किया।
ब्राह्मण ग्रंथ, ऐतरेय, कौशिकी, गोपथ जो है आरण्यक आपके तैत्तिरीय, मैत्रायणी, ऐतरेय इत्यादि। उपनिषदों में छांदोग्य उपनिषद, कठोपनिषद, ब्राह्मण जो है बृहदारण्यक उपनिषद। वेदांग में आपको छह शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष। उपवेद में आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्व, शिल्पवेद। इन षड दर्शन में सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा। महाकाव्य में रामायण, महाभारत, पुराण में विष्णु पुराण, भागवत पुराण, शिव पुराण, गरुड़ पुराण, स्मृति में मनुस्मृति, नारद स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, ये सारा चीज। बौद्ध, अब देखो ये ब्राह्मण साहित्य है, ओके। बौद्ध साहित्य में आपको जो है क्या क्या मिलेगा? सुत्त पिटक मिलेगा, विनय पिटक मिलेगा, अभिधम्म पिटक, मिलिंद पन्हो, बुद्ध चरित, दिव्यावदान। इसके माध्यम से जो है हम इस टाइम पीरियड मौर्यन और उसके बाद के टाइम पीरियड को जो जान पाते हैं। जैन साहित्य में आपका परिशिष्ट वर्मन हो गया, भद्रबाहु चरित हो गया, भगवती सूत्र, कल्प सूत्र, ये सारी चीजें हो गई। तो ये तो आपका धार्मिक साहित्य था भैया। अब जैसे आगे देखोगे कि धर्म निरपेक्ष साहित्य, देखो कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है जो राजनीति के बारे में बात करी गई है, कल्याण की राजतरंगिणी जो कि कश्मीर के इतिहास का एक जो है एक ऑर्डर से, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर से इसमें उल्लेख हुआ है, पाणिनि का अष्टाध्यायी, विशाखा दत्त का मुद्रा राक्षस और कालिदास का अभिज्ञान शकुंतला, मालविकाग्निमित्रम का मालविकाग्नि जो कालिदास का मालविकाग्निमित्रम, रघुवंशम और मेघदूतम, बाणभट्ट का हर्षचरित और कादम्बरी। ये गैर धर्म जो है साहित्य है या धर्मनिरपेक्ष साहित्य कह सकते हो या गैर धार्मिक साहित्य कह सकते हो। संगम साहित्य में योगी संगम साउथ का साहित्य है ये, तिरुकुरल, शिल्पाधिकारम, मणि मेखलाई, जीवक चिंतामणि, ये आपके संगम साहित्य है। वेल, इसके बाद आप जो है फिर वापस आते हैं इसमें और आप यहाँ पर जरा देखें कि हम भारतीय साहित्य को हमने पढ़ लिया, फिर हम विदेशी साहित्य की बात करें तो भाई यूनानी लेखक हैं, यूनानी और रोम लेखक तो मेगस्थनीज, टॉलेमी, हेरोडोटस, निर्याकस, अरिस्टोबुलस। चीनी लेखक की फाहियान, हुइनसांग, इत्सिंग। अरबी लेखक में अल सुलेमान, अल मसूदी, इब्ने बतूता, ये सभी हैं। अच्छा, आपको लग रहा होगा कि जो है ना मैंने भारतीय साहित्य को बहुत डिटेल में आपके साथ जो है डिस्कस किया है, आ, मतलब बहुत डिटेल में तो नहीं, खासकर वेद को। देखो अगर आप बहुत डिटेल में, जैसे हमारे साथ, मैं तो ये सीरीज को कोशिश करूंगा कि शॉर्ट शॉर्ट करके पूरा डिटेल में ही कवर करूं, लेकिन आपको लगता है कि एक साथ मुझे पढ़ लेना है तो आप हमारे ऐप पर आएँ, बहुत डिटेल में जो है सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया है। तो इस लेक्चर में यहीं तक। So thank you very much, फिर मिलते हैं।